मैं तो पहली बार बनाने चाहिए हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सेब आई होप अच्छे होगे और ना ठंड बहुत जादा बढ़ गई है तो सब लोग अपना ख्याल रखना ठंडी का मौश्म है और दो तीन दिन से ना कुछ जादा ही ठंडी हो रही है कुछ करने का मन नहीं होता और ये बैटने देखो लगा के थोड़ी सी राहत मिलती है किच्छन में तो आप लोग व्लॉग में बने रहेगा और व्लॉग इंजाइग कीचिएगा मैं मिलती हूँ थोड़ी देर बाद में कि अदा बच्चा कॉन है के १ू की शराबत देखाई थाया है कई बड़ेगा कर ग्मूल, कर गिल कोड़े सिंक आपक। क्या होएँ? क्या बनुब?! बच्चा बिच्चा? बिच्चा पीच्चा इसा भाक तो? अब यहीं माल लाटी? कालोगे की नहीं है बता मुझे? कालोगे की नहीं? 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 думаю. इना हुष रहारी ताहर. ओड़े। को को का युझक हुझा हो. पुझक हुग अरे जट così का मोचैस भीर शटति मैं थोंड降авी रुको या और आज बनने जा रही है पकोड़ी ग्रीन वाले प्याचकी किस किस ने खाईये बतागेगा मैं तो पहली बार बनाने चाहरी है ये बेशन नमक और थोड़ा शाग कहूं काटा मिमी मिक्स किया है और बनने में चाहे चाहे में चाहेगा चीनी और चाहे और अपकी अब आपकी आपकी दिनों से मैंने वीडियो नहीं राले तो फिर शचान निव येर में फिर से इस्टाट करूं कि क्या समझ में नहीं आ रहा है शुरू कर दिया चाहे पती मैंने एड कर दी है और इधर तब तक में बनाओ गड़ाए और तब तक थीरे दीरे मेरी चाहे ब अब दूद रही थी इसे और यह मिल नहीं रही थी इसमें गरम करेंगे थोड़ा शाप पानी और के एड किया में शॉल्ट थोड़ी पाउडर और और कुछ नहीं डालना शिंपल सी पोड़ी बनाना है और पहले बार बना रही हूं देखते हूं पैसी रखती है कभी नहीं बनाई मैंने अस तक आप लोग वीडियो में बने रही है कि तो फ्रेंड्स जब मैं ये वीडियो एडिट कर रही हूं तो पकॉड़ी पंच चुकी थी और ये वीडियो मैं कई दिन पाद एडिट कर रही हूं और काफी अच्छी बनी थी ग्रीन वाले पे आज की बना लिया था उसके बाद ये देखी देखने में मतलग ग्रीन ग्रीन और थोड़ा शाँ बहुत अच्छी लग रही थी देखने में भी और खाने में भी बहुत टेश्टी लगी तो सुबह के टाइम पर मैंने बनाई थी और ये रहे पती दियो जो खार हैं और मैं इधर बना रहे हों बन चुकी हैं तो फिर साथ में ये चाय और पकॉरी खाई हमने भी और थोड़ा सा मैंने कैप्चर कर लिया और उसके बाद फिर मैंने तैयारी कर ली वो क्लिफ पता निंकां डिलीट हो गई जिसमें को भी मैंने काटी चीली नहीं मिली तो ये यहां पर सूख को भी और आलू की सबची सूखी मैंने बनाई थी और बनाई थी पूड़ियां गोभी की सबजी ना सूखी अच्छी लगती है पर हमारे हस्पेंट को पसंद नहीं पूड़ियों के साथ तो खा लेते हैं तो मैं बहुत कम ही बनाती हूं ये बन चुकी है मेरी सबची और इ चाय पनके हो गई रेडी तो फिर धरम निकालेंगे पती देव के लिए और अपने लिए आराम शेपी के उसके पाद हम करेंगे पूरी आम पनाने की तैयारी तैयारी किया मतलबस बनाना है चाय मैंने चाहन के दिये और मैंने भी पीली उसके बाद यहां पर काट ली चोटी चोटी शी लोईयां काफी शारी मतलब सारे आटे की मैं वैसे काट के रख लेती हूं तो फिर इजली जदी-जदी से मतलब भी बन जाती हैं फटा फट पुड़ी हैं तो मैं वही कर रही ह यहां पर और बिट्टू कैप्चे कर रही थी शायद गर्मा गर्म पूरियां बनेंगे और शारे लोग खाएंगे जाएंगे झाल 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 तो अभी तो हम बैठे हैं कि चैन में और सब्ची मैंने सुखी आलू की सब्ची बनाई है वो मैंने बना के रखती है और आटा भी लगा के रेटी कर दिया यह देख शकते हैं और इधर कराही के यह बन गई है सुखी सब्ची यह देखिए नहीं दिख रही है और पती देव भी आ गए शौप शे अब बनाते हैं चाय वाए उसके बाद बनेंगी रोटियां पूरियां देखते हैं क्या कौन खाता है फिर वही बनाएंगे तो आज का फ्लॉक आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा बताएगा कमें मैं मिलूंगे आपसे न्यू वीडियो न्यू फ्लॉक में तब तक के लिए बाइबाय टेक केर थैक्स पर वाचिंग